हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के Pre-Mix में हम आपके environment से रिलेटेड पांच क्वेश्चंस यहाँ डिस्कस करेंगे जो कि आपके क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड रहेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है environment पॉइंट ऑफ व्यू से। नई नई दिन प्रतिदिन कोई ना कोई इससे रिलेटेड खबर आती रहती है, तो उस हिसाब से देखा जाए तो आपके prelims पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। ठीक है जी, शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। तो यहां बात हो रही है हीट डोम के बारे में। तीन स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं। रिसेंट फिनोमिना है, आपने न्यूज में पिछले एक दो हफ्तों में काफी बार इसके बारे में सुना होगा, और इससे रिलेटेड हमारा एक टू मिनट्स का भी लेक्चर आया था जो कि पिछले कल आपके लिए डाला गया था। ठीक है जी, तो अगर आपने वो देखा है तो बहुत इजीली आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। पर आइए पहली स्टेटमेंट देखते हैं कि हीट डोम के बारे में कह रहे हैं कि आपका तब होता है जब एटमॉस्फेयर आपका ट्रैप कर देता है हॉट ओशियन एयर को, लाइक अ लिड और अ कैप, कि उसके ऊपर एक तरीके से ढक्कन लगा दिया गया है। ठीक है जी, सेकंड में कह रहे हैं जो आपका हीट डोम है आपका क्रिएट होता है over a water body only. और थर्ड में कह रहे हैं जो आपके हीट डोम्स रहते हैं ये एक्ट कर सकते हैं as a fuel to wild fires. तीन स्टेटमेंट दी गई हैं, पूछा जा रहा है कौन कौन सी करेक्ट हैं। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, अगर आपने नहीं पढ़ा है इस कॉन्सेप्ट के बारे में तो आप हमारी जो टिप्स और ट्रिक्स है उनको भी थोड़ा यूज करते हुए यहाँ पर अपने करेक्ट ऑप्शन तक पहुंच सकते हैं। करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो जो हीट डोम का ये कॉन्सेप्ट है ये रिसेंटली ही कनाडा में विटनेस करने को देखा गया है, जिसकी वजह से काफ़ी ऐसी रिपोर्ट्स आई हैं कि वहाँ पर टेम्परेचर काफ़ी बढ़ गया था कुछ पर्टिकुलर रीजन्स में। ठीक है जी, तो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्टली बताया है कि जो एटमॉस्फेयर रहता है यहाँ पर वो ट्रैप कर देता है आपकी हॉट ओशियन एयर को, जैसे कि उसके ऊपर एक लिड लगा दी गई हो तो वहां पर ये डोम क्रिएट हो जाता है जहां पर आपका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा राइज कर जाता है। ठीक है जी, तो पहली स्टेटमेंट आपके इस आधार पर करेक्ट है। सेकंड में कह रहे हैं जो आपका हीट डोम है वो क्रिएट होता है over a water body only, तो ओनली लगा दिया गया तो एक तरीके की एक्सट्रीम स्टेटमेंट यहां बन गई, तो आप इजीली इसे बता सकते थे कि इनकरेक्ट है। कंसेप्चुअली देखें तो हीट डोम है आपका, ये कनाडा में विटनेस किया गया, कनाडा आपका लैंड के ऊपर है ना कि वाटर के ऊपर है, तो इजीली आप बता सकते थे कि आपका लैंड बॉडी के ऊपर ही क्रिएट होता है ना कि वाटर बॉडी के ऊपर। थर्ड में जो बात हो रही है कि जितनी भी वाइल्ड फायर्स रहती हैं उनके लिए एज अ फ्यूल की तरह ये एक्ट कर सकता है, तो बिल्कुल करेक्टली बताया गया है। वाइल्ड फायर्स के लिए क्या बेसिकली एक अगर हम कॉज की बात करें तो क्या रहता है कि वहाँ पर टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, ड्राइनेस बहुत ज़्यादा आ गई है, जिसकी वजह से आपकी वाइल्ड फायर्स वहाँ पर शुरू हो सकती हैं। तो इसके आधार पर आपकी थर्ड स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट है। और इसी के वजह से यहाँ पर आपकी बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है कि statement one and three are correct. Explanation देख लेते हैं। कंसेप्चुअल लेवल का आपका क्वेश्चन था, medium hard difficulty aspirant to aspirant यहाँ पर वेरी कर सकती है किस तरीके से उन्होंने इस कॉन्सेप्ट को पढ़ा है। जैसे कि हमने आपकी पहली स्टेटमेंट में बात की तो वही नेशनल ओशियानिक एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन ने इसकी डेफिनेशन यहाँ पर दी है कि इस तरीके से अकर करता है। तो बेसिकली जो फिनोमिना रहता है ये कब आएगा, जब एक स्ट्रॉन्ग चेंज आएगा कि एक ग्रेडियंट में फर्क आएगा इन द ओशियानिक टेम्परेचर्स, ठीक है जी। तो इस प्रोसेस जिसको हम कन्वेक्शन कहते हैं, तो ये जो ग्रेडियंट होता है इसकी वजह से आपकी और ज़्यादा वार्म एयर वहाँ पर क्रिएट हो जाती है जो कि ओशन सरफेस द्वारा हीट की जाती है और वो राइज कर जाती है ओवर द ओशन सरफेस और फिर वो आपके लैंड सरफेस के ऊपर मूव करना शुरू कर देती है। फिर जैसे वो आपके लैंड सरफेस के ऊपर जाती है तो वहाँ पर जो आपकी जितनी जेट स्ट्रीम्स हैं या फिर जो आपकी पोलर विंड्स हैं जो कि पोलर रीजन से आ रही हैं toward the tropic tropic areas, तो उसकी वजह से यहाँ पर एक डोम क्रिएट हो जाता है। एक्सप्लेनेशन के लिए डिटेल में आप वहाँ पर हमारा जो टू मिनट्स का लेक्चर है उसे वहाँ पर देख सकते हैं। ड्यूरेशन के बारे में बात करें तो जैसे कि वहाँ के साइंटिस्ट या जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने ये कहा है कि टिपिकली एक हफ्ते तक तो ये रहता ही है, ठीक है जी। इफेक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है main answer writing point of view से भी कि जितने भी घर ऐसे होंगे कनाडा में, अब आपको पता ही है कनाडा जनरली वहाँ पर इतना टेम्परेचर नहीं विटनेस करने को देखा जाता, तो लोग वहाँ पर एयर कंडीशनर्स नहीं यूज़ करते हैं। बट अब जितने भी घर ऐसे होंगे जहाँ पर आपके एयर कंडीशनर्स नहीं होंगे तो वहाँ पर जो लिविंग कंडीशंस हैं वो काफ़ी अनबियरेबल होगी होगी, ठीक है जी, जिसकी वजह से काफ़ी इस तरीके की फैटेलिटीज़ भी विटनेस करने को मिली हैं, ठीक है जी। और इसका क्या रोल हो सकता है कि जो आपकी क्रॉप्स हैं उन्हें वो डैमेज कर सकता है, जो जितनी वेजिटेशन रहेगी उसे ड्राई आउट कर देगा, ड्रॉट्स हो सकते हैं। साथ के साथ अगर हम बात करें क्लाइमेट चेंज का क्या रोल है इसमें, तो काफ़ी यहाँ पर वेदर साइंटिस्ट हैं जिन्होंने ये कहा है कि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है जिसकी वजह से टेम्परेचर आपका राइज कर रहा है, तो वहीं पर इसका काफ़ी बड़ा रोल इन्होंने प्ले किया है। साथ के साथ जो आपका समर सोलिस्टिस है जो कि ट्वेंटी फर्स्ट जून को रहा है, जिसके आधार पर अगर हम कहें जो आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर रहता है वो विटनेस करता है most of the sun rays, जिसकी वजह से वहाँ पर ग्रेजुअली टेम्परेचर तो ज़्यादा रहता ही है, ठीक है जी। फिर आपका पैसिफिक ओशन आ गया एक तरफ, जहाँ से जिसने एक वाटर बॉडी का रोल वहाँ पर निभाया है, जिसकी वजह से जो आपकी एयर वहाँ से राइज हुई है और वो लैंड मास के ऊपर गई है, ठीक है जी। इमेज में देख लेते हैं, ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। डिटेल्स के लिए जैसे कि मैंने आपको बोला आप टू मिनट्स सीरीज का जो हमारा लेक्चर है जो कि कल आया था आप उसे डिटेल में देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बात हो रही है special report on global warming of 1.5 degree Celsius कि ये किसके द्वारा रिलीज की गई है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, प्योरली फैक्चुअल नेचर का क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। इस तरीके की reports exam point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं, किसी भी तरीके से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम इससे रिलेटेड डिस्कशन करते हैं।
तो यहाँ पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है आईपीसीसी, तो intergovernmental panel on climate change. तो ये एक स्पेशल रिपोर्ट इन्होंने तैयार की थी ग्लोबल वार्मिंग ऑफ 1.5 डिग्री सेल्सियस, जिसे हम कहते हैं एस आर 1.5। तो क्या है ये 1.5 डिग्री सेल्सियस कि यहाँ पर इन्होंने अपनी कुछ कमिटमेंट्स रखी हैं कि वो जो टेम्परेचर जो चेंज हो रहा है, जो बढ़ रहा है as per the pre industrial level, तो उसको 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होने देंगे। और ये कहाँ सेट किया गया था? हमारे पेरिस एग्रीमेंट में। ठीक है जी। तो रिपोर्ट ने सजेस्ट किया है कि काफ़ी इनप्रोबेबल लग रहा है कि जो हमने टारगेट सेट किया है 1.5 डिग्री सेल्सियस का वो अचीव हो पाएगा, क्योंकि उस तरीके से जो हमारी एमिशंस हैं वो हम रिड्यूस नहीं कर पा रहे हैं। और इसी के लिए उन्होंने कहा है कि जो यहाँ पर टारगेट रखा गया था तो मोस्ट ऑफ द नेशंस जिन्होंने अपने रिस्पेक्टिव टारगेट्स वहां पर सेट किए थे वो उस हिसाब से काम नहीं कर पा रहे हैं कि वो अपना टारगेट वहां पर अचीव कर सकें। एंड काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है यहाँ पर कि ये जो 1.5 डिग्री सेल्सियस का टारगेट रखा था इसे वो ब्रीच कर जाएंगे। ठीक है जी। एट प्रेजेंट जो आपका वर्ल्ड है वो 1.2 डिग्री सेल्सियस वार्मर है compare to the pre industrial levels. अब ये तो रही एक रिपोर्ट। तो बेसिकली ये जो रिपोर्ट है तो इस तरीके की बाकी तीन रिपोर्ट्स रहती हैं जो कि आईपीसीसी रिलीज करता है। कौन सी है बाकी दो? Ocean and cryosphere in climate change, ठीक है जी, और दूसरी है आपकी लैंड एंड क्लाइमेट चेंज। तो ये दोनों रिपोर्ट्स भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें क्या क्या चीज़ें डिस्कस हुई हैं, बाकी नोट्स तो आपके लिए यहाँ पर बेसिक पॉइंट्स तो रख ही दिए गए हैं। ठीक है जी, सिंपल सा क्वेश्चन था रिपोर्ट से रिलेटेड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ बात हो रही है world leaders summit at the twenty ninth UN climate change conference of the parties COP 26। ये आपकी इन चार जगहों में से कहां पर कंडक्ट की जाएगी? बहुत सिंपल क्वेश्चन है। लास्ट ईयर 2020 में कंडक्ट की जानी थी, बट ये आपकी पोस्टपोन हो गई थी because of the Covid crisis. तो अब थोड़ा सोचिए, अब आपका दोबारा इसकी नई डेट सेट की गई है, आपकी न्यूज़ में आई है, करंट अफेयर ओरिएंटेड आपके लिए क्वेश्चन है। वीडियो पॉज कीजिए, करेक्टली मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इससे रिलेटेड एक्सप्लेनेशंस। तो यहाँ पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है ग्लासगो। तो बेसिकली 26 सेशन आपका ये होने वाला है, आपको पता है COP 26, जो कि ओरिजिनली स्केड्यूल किया गया था पिछले साल के लिए नवंबर 9 टू 19, ठीक है जी। बट अब जिस हिसाब से आपके कोविड क्राइसिस रहे हैं, अब वो इस साल के लिए यहाँ पर स्केड्यूल कर दी गई है। तो अब हम बात करें यूएनएफसीसी के बारे में, तो बेसिकली 1992 में इसकी स्थापना की गई थी और ये रेटिफाई की गई थी by the 196 countries plus the European Union, और इंडिया इसका पार्ट है। ठीक है जी, इंडिया उन कंट्रीज में से है जिन्होंने इसे रेटिफाई किया था। अब ये क्या काम करती है, आपको क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है, लिंकेज इस तरीके से भी हो सकती है। तो यहाँ पर हम कोशिश करेंगे जो इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको पता हो कि ये काम करेगा कि ये डेवलप कर सके कोऑपरेटिव स्ट्रेटेजीज, ताकि जो हमारा ग्रीन हाउस गैस का जो कॉन्सेंट्रेशन है उसे रिड्यूस किया जा सके, ताकि जो डेंजरस इंपैक्ट्स हो रहे हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से, जैसे कि हमने हीट डोम के बारे में बात की, तो वो वहां पर हम रिजॉल्व कर सकें या उन्हें हम वहां पर निगलेक्ट कर सकें या उन्हें हम वहां पर प्रिवेंट कर सकें। ठीक है जी, तो हर साल इस तरीके से आपको यूएनएफसीसीसी मिलता है, जिसे हम कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कहते हैं, ताकि जितने भी हमारे इस तरीके के इश्यूज रहेंगे उन पर नेगोशिएशन की जा सके, डिस्कशन की जा सके, ग्लोबल रिपोर्टिंग की जा सके on the national climate change efforts, कि किस तरीके से हर एक नेशन वहां पर काम कर रहा है कि जो पेरिस एग्रीमेंट में 1.5 डिग्री सेल्सियस की जो कमिटमेंट रखी थी, जो कि हमने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस की, कि उस पर किस तरीके से काम हो रहा है। फिर इसमें बाकी नेशंस क्या करेंगे, जो भी उनकी नॉलेज रहेगी, जो भी एक्सपीरियंसेस रहेंगे वो शेयर करेंगे, नॉलेज ट्रांसफर की जाएगी बिटवीन नेशंस की। अगर सपोज कोई बहुत ही डेवलपिंग नेशन है जहां पर आपकी इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज कैरी आउट अभी की जा रही है, ये वो इस तरीके की कमिटमेंट्स फॉलो नहीं कर सकते, तो उनके लिए यहाँ पर जो डेवलप्ड नेशंस होंगे वो अपनी नॉलेज ट्रांसफर करेंगे किस तरीके से वो सस्टेनेबल रिसोर्सेज का यूज करते हुए अपने एमिशंस को कंट्रोल कर सकते हैं। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपको पता होनी बहुत जरूरी है, जो 2015 वाली आपकी जो सीओपी है, सीओपी 21, जिसे हम पेरिस में भी हुई थी, जिसे हम पेरिस एग्रीमेंट भी कहते हैं, तो वहां पर आपका ये टारगेट रखा गया था 1.5 डिग्री सेल्सियस वाला। ठीक है जी, तो ये इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है जो कि ऑलमोस्ट जितने भी एस्पिरेंट्स तैयारी करते हैं, 2-3 साल से कर रहे होंगे या जो फ्रेश एस्पिरेंट्स भी होंगे, तो भी उन्हें ये चीज़ पता होनी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। बढ़ते हैं फोर्थ क्वेश्चन की ओर। तो यहां पर बात हो रही है आपकी ब्राउन टू ग्रीन रिपोर्ट से रिलेटेड। दो स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। ठीक है जी, उससे रिलेटेड आपको चार कोड्स प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में कह रहे हैं जो आपकी ये रिपोर्ट है ये वर्ल्ड्स मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू है of the BRICS climate action. Second में कह रहे हैं जो रिपोर्ट है ये आपकी पब्लिश की जाती है बाय द क्लाइमेट ट्रांसपेरेंसी। दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, अगर आपने पढ़ा है इसके बारे में तो बहुत ईजिली आप सॉल्व कर सकते हैं, नहीं तो हम इसको अभी डिस्कस कर लेंगे, पर थोड़ा सोचिए इस क्वेश्चन के बारे में अच्छे से और करेक्टली मार्क कीजिए इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली जो पहली स्टेटमेंट में यहाँ बात हो रही है कि कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू ये तैयार करती है report of the BRICS climate action, तो ये ब्रिक्स क्लाइमेट एक्शन का नहीं है, ये सिर्फ 5 देशों तक सीमित नहीं है, बल्कि जो आपका जी ट्वेंटी है उनका क्या क्लाइमेट एक्शन है, किस तरीके से वो जो हमारा क्लाइमेट चेंज है उस पर काम कर रहे हैं, तो उनका यहाँ पर कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू इस रिपोर्ट द्वारा तैयार किया जाता है जो कि क्लाइमेट ट्रांसपेरेंसी द्वारा पब्लिश की जाती है। तो इसके आधार पर आपकी सेकंड ऑप्शन, सॉरी जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन है कि सेकंड स्टेटमेंट ही यहाँ पर आपकी करेक्ट है। ठीक है जी, फैक्चुअल नेचर का क्वेश्चन था, इजी मीडियम डिफिकल्टी लेवल हम कह सकते हैं। तो जैसे कि हमने बात की, काफी एक कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू है आपके जी ट्वेंटी क्लाइमेट एक्शन का, प्रोवाइड करता है कंसाइज और कंपेरेबल इंफॉर्मेशन की किस तरीके से जो G twenty country mitigation action है, फाइनेंस है, अडेप्टेशन है, वो काम कर रहा है यहाँ पर। फिर जितने भी आपके डेवलप्ड ये तैयार की जाती है जो report by the experts from the 14 research organizations and NGOs from the majority of the G20 countries, तो ये आपकी कवर करती है अप्रॉक्सीमेटली 80 इंडिकेटर्स यहाँ पर। ठीक है जी, ताकि जो पॉलिसी मेकर्स हैं उन्हें यहाँ पर इन्फॉर्म किया जा सके कि किस तरीके से वो आगे काम कर सकते हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, जैसे कि मैंने पहले भी कहा है क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो रिपोर्ट्स रहती हैं वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किसके द्वारा पब्लिश की गई, क्या उसमें बात की गई, किससे रिलेटेड वो रिपोर्ट थी, तो इस तरीके से आप अपने नोट्स में कंपाइल कर सकते हैं सारी इंफॉर्मेशन। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन। तो यहाँ बात हो रही है आपकी decarbonising transport project in India. तो इससे रिलेटेड आपको तीन स्टेटमेंट दी गई हैं। अब इंडिया से रिलेटेड क्वेश्चन है, इंडिया के क्लाइमेट चेंज जो वो इनिशिएटिव्स ले रहा है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। आइए पहली स्टेटमेंट देखते हैं। तो पहली स्टेटमेंट कह रहे हैं जो आपकी ministry of environment forest and climate change है और जो इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फोरम है ऑफ द OECD, तो उन्होंने ज्वाइंटली लॉन्च किया है ये decarbonising transport in emerging economies, जो कि एक प्रोजेक्ट है जो कि इंडिया में लॉन्च किया गया है। सेकंड में कह रहे हैं कि जो एम्बिशियस फाइव ईयर प्रोजेक्ट है ये हेल्प करेगा इंडिया को कि वो डेवलप कर सके एक pathway towards a low carbon transport system through the development of modelling tools and policy scenarios. और लास्ट स्टेटमेंट में कह रहे हैं जो आपकी जापान, इंडिया और मोरक्को है वो करंट पार्टिसिपेंट्स हैं आपके इस international decarbonising transport in emerging economies के। तीन स्टेटमेंट दी गई हैं, बिल्कुल ही फैक्चुअल नेचर का आपसे क्वेश्चन पूछा गया है इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड। जो मेन मेन इन्फॉर्मेशन है तीनों चीज़ें यहाँ पर पूछ ली गई हैं। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको चार कोड्स प्रोवाइड किए गए थे। तो पहली स्टेटमेंट जो जो बात हो रही है कि जो यहाँ पर मिनिस्ट्री इंडिया की तरफ से ministry of environment forest and climate change एक रोल प्ले करेगी कि उन्होंने इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फोरम के साथ ज्वाइंटली लॉन्च किया है। तो जनरली आपकी जितने भी इस तरीके के इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस रहते हैं तो उसमें मिनिस्ट्रीज डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होती हैं। तो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन है कि ये नीति आयोग ने इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फोरम के साथ जॉइंटली इसे लॉन्च किया है। तो पहली स्टेटमेंट तो आपकी यहाँ पर इनकरेक्ट होगी। सेकंड में बिल्कुल करेक्टली बताया गया है और बहुत क्लियर भी है, क्रिस्टल क्लियर भी है कि अगर इस तरीके का प्रोजेक्ट होगा डीकार्बनाइजिंग, जहां पर आपको वैसे ही पता लग रहा है कि जो कार्बन कंटेंट है, जो कार्बन एमिशंस हैं, उसे कम करने की बात की जाएगी by the means of transport, की जो ट्रांसपोर्ट द्वारा कार्बन एमिशंस वहां पर बढ़ रहे हैं उसे कंट्रोल करने की बात की जाएगी। तो यहाँ पर बिल्कुल सही तरीके से बताया गया है। बट अब यहाँ पर कंफ्यूजन किस तरीके से हो सकता था कि अगर आपको ये फाइव ईयर प्रोजेक्ट की जगह कुछ और लिख दिया होता कि टेन ईयर प्रोजेक्ट है, ठीक है जी, तो आपको यहाँ पर ये चीजें पता होनी जरूरी है कि कितने ड्यूरेशन का ये प्रोजेक्ट रहेगा। थर्ड में जो बात हो रही है जापान, इंडिया, मोरक्को और द करंट पार्टिसिपेंट्स, तो ये स्टेटमेंट आपकी गलत है। क्यों गलत है, आइए एक्सप्लेनेशन में देख लेते हैं। तो बेसिकली जैसे कि हमने बात की, आपकी नीति आयोग द्वारा ये लॉन्च किया गया है इंडिया की तरफ से, नीति आयोग एक इसमें पार्टिसिपेटिंग एजेंसी है। अब जो बात हुई लास्ट स्टेटमेंट के बारे में कि मोरक्को और जापान और इंडिया ये करंट पार्टिसिपेंट्स हैं, तो ये स्टेटमेंट आपकी गलत है। इसमें जापान आपका पार्टिसिपेंट नहीं है, इंडिया, अर्जेंटीना, अजरबैजान और मोरक्को ये आपके करंट पार्टिसिपेंट्स हैं जो कि international decarbonising transport in emerging economies के इसमें काम करेंगे। अब ज़रूरत क्या पड़ी इस तरीके के प्रोजेक्ट की? इंडिया के कंटेक्स्ट में ही बात करें तो जो इंडिया का ट्रांसपोर्ट सेक्टर है वो Basically third most green house gases emitting sector है, ठीक है जी, जहां पर जो मेजर कंट्रीब्यूशन है वो आती है रोड ट्रांसपोर्ट सेक्टर से। Out of the total carbon dioxide emissions in India 13% आपकी ट्रांसपोर्ट सेक्टर से आती हैं। तो इस प्रोजेक्ट के हिसाब से ये कोशिश की जाएगी ये जो 13% का जो मेजर फैक्टर है, ठीक है जी, इसको यहाँ पर कंट्रोल किया जा सके। और खास बात क्या है कि ये जो आपका एमिशंस हैं ये आप ट्रिपल कर गए हैं सिंस द 1990s, ठीक है जी। तो इस तरीके की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके मेन आंसर राइटिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया के बारे में भी बात करें और कि जो आपकी CO2 एमिटेड होती है per inhabitant was just about a twelfth sorry twentieth of the average OECD country, ठीक है जी। Yet India's transport CO2 emissions are likely increase by almost 6% annually to 2030। तो इस प्रोजेक्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी इस तरीके के कार्बन एमिशंस को यहाँ पर कंट्रोल करने की, ठीक है जी। तो इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर एक तरीके का टेलर मेड मतलब customizable transport emissions assessment framework तैयार किया जाएगा, डिजाइन किया जाएगा, जो कि इंडिया के लिए ही होगा, जो कि प्रोवाइड करेगा सरकार को एक detailed understanding of the current and future transport activity, कि किस तरीके से जो हमारी ट्रांसपोर्ट एक्टिविटी है उसे रेगुलेट किया जा सकता है। और इसी के चक्कर में अगर हम देखें कि काफ़ी जो हमारी इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स हैं वो भी प्रमोट की जा रही हैं सरकार द्वारा, उससे रिलेटेड सब्सिडीज भी दी जा रही हैं, ठीक है जी। और जितना भी हमारा पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो भी ज़्यादा से ज़्यादा आपका अब इलेक्ट्रो सॉरी इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स पे शिफ्ट हो रहा है। तो यही आगे भी आ, सोच रहेगी सरकार की। और इसी प्रोजेक्ट के चलते यहाँ पर जितने भी रिसर्चर्स रहेंगे, एक्सपर्ट्स रहेंगे, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस रहेंगी, तो सभी के साथ मिलजुल कर एक कोऑर्डिनेशन में इस प्रोजेक्ट को सक्सेसफुली अचीव किया जाएगा, ठीक है जी। तो ये थे हमारे आज के पांच क्वेश्चंस। तो आई होप आप में से सभी ने अच्छे से परफॉर्म किया हो, सारे क्वेश्चंस आपके करेक्टली मार्क हुए हों। जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। और अगर आपको इस तरीके का लगते हैं कि और टॉपिक्स हमें डिस्कस करनी चाहिए, environment से रिलेटेड कौन कौन से कंपोनेंट्स आपको लगता है कि उससे रिलेटेड हम और डिस्कशन कर सकते हैं पांच क्वेश्चन के माध्यम से, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। हम कोशिश करेंगे उन पाँच या उन टॉपिक्स में से आपके बेस्ट पांच क्वेश्चन यहाँ पर तैयार किए जा सकें, ठीक है जी। prelims का समय नज़दीक आ रहा है, आपको पता ही है। अब आपकी जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस रहेगी उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा वहाँ पर एग्जाम में। तो हमारी जो prelims टेस्ट सीरीज़ है आप उसकी डिटेल्स ऑनलाइन जाके चेक कर सकते हैं। इसमें से कुछ क्वेश्चंस आपके ऐसे थे जो कि हमारे already running prelims test series में से लिए गए थे, ताकि आपको थोड़ा ओवरव्यू सा मिल जाए कि किस तरीके के क्वेश्चन हम अपनी टेस्ट सीरीज़ में प्रोवाइड करते हैं, ठीक है जी। उसके अलावा कोर्स ऑफ इन्फॉर्म एक पॉइंट ऑफ इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए कि हमारे बैच फोर के कोर्सेज लॉन्च कर दिए गए हैं, एनरोलमेंट शुरू हो चुकी है। थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आपकी एनरोलमेंट इसमें वैलिड रहेगी, जो कि सेकेंड अगस्त से शुरू हो जाएंगे। prelims कम्स मेंस आपका जीएस के लिए जो है, सोशियोलॉजी आपके ऑप्शनल के लिए, पीएसआईआर आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट, फिर आपका एसए कंपोनेंट जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चार कोर्सेज हैं, जो भी डिटेल्स हैं आप हमारी वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। आपकी कोई भी क्वेरीज हैं इससे रिलेटेड आप हमारे Toll Free नंबर पर कॉल कर सकते हैं ड्यूरिंग द वर्किंग आवर्स। हम कोशिश करेंगे आपकी हर एक क्वेरी को यहाँ पर रिजॉल्व करना और आपको यहाँ पर जो आपका UPSC का एक मिशन है उसको पूरा करने में, ठीक है जी। So that will be all. इसी तरीके से पढ़ते रहिए, डेली प्रैक्टिस करते रहिए, आपका जो UPSC का लक्ष्य है वो ज़रूर आप अचीव कर लेंगे। So all the very best, have a good night.